देखा, मैंने कहा था ना अपने मैके में ही छोड़ आई होगी।
वो अम्मी जल्दी मैं ड्रेसिंग टेबल पर भूल आई थी।
अच्छी लापरवाही है, इतनी कीमती चीज हो, नौकरों वाला घर हो और इंसान ड्रेसिंग टेबल पर ही जेवर छोड़ दे।
क्या मसला है इस घर में?
मैंने कब कहा कि इस घर में मसला है, लेकिन मैं आपके साथ जाना चाहती हूँ। मेरा इस घर में दिल नहीं लगता।
दिल तो लगाने से लगता है ना।
मैं लगाना भी नहीं चाहती।
अगर जर्दा पकाना नहीं आता तुम्हें तो कोई बात नहीं बेटा, तुम बहू से कुछ और पकवा लो।
अच्छा ऐसा करो, खीर बना लेना।
वो कैसे बनाते हैं?
खीर बनानी नहीं आती तुम्हें?
तुम कोई और मीठी चीज पकवा लो।
खीर जर्दा तो बनाना आता नहीं उसे, अब क्या रसगुल्ले बनवा लूं उससे?
तुम पी सी ओ से फोन कर रही हो?
हाँ, वो सबूत के साथ आई थी।
अम्मी को पता है? क्या जरूरत थी तुम्हें पी सी ओ पे आने की? जानती हो कितने मर्द होंगे वहां पर?
मैं सिर्फ आपकी तबीयत पूछने आई थी।
लेकिन अब मैं ठीक हूँ।
ले जाएं, हम लोग रोक टोक करने वाले तो लोग नहीं हैं, लेकिन मंसूर नहीं है ना, उसकी इजाजत के बगैर उसकी बीवी को कैसे भेज सकते हैं हम?
माशाल्लाह आप लोग घर के बड़े हैं, आप लोग अगर कोई फैसला करेंगे तो मंसूर को इतराज़ नहीं होगा।
ठीक है, अगर आप लोग इसरार कर रहे हैं तो फिर ले जाएं शहवार को।
बड़ी घुटन है उस घर में। मेरी तो समझ में नहीं आता कि कोई इस तरह भी जी सकता है, लेकिन वो सारे लोग आदी हैं उस जिंदगी के।
अम्मी भी हर बार आपके जाने के बाद बहुत रोती है। अक्सर अब्बा के साथ तू तो मैं में रहती है। अब्बा भी बहुत परेशान है बाजी।
अच्छा हुआ तुम यहीं मिल गई, वरना तुम्हें कार्ड देने वो जेहलम आना पड़ता तुम्हारी जासूस नंदों वाले घर में। ये लो कार्ड।
कब है शादी?
सत्रह को है, लेकिन तुम्हारे लिए समझो दस से शुरू हो गई मेरी शादी। रोज आना होगा ढोलक पर।
हाँ क्यों नहीं, वैसे भी कुछ दिन यही हूँ, जरूर आऊंगी।
शहवार, ये क्या हुलिया बना रखा है तुमने अपना?
हम्म, क्यों, क्या हुआ मेरे हुलिये को?
शक्ल देखी है अपनी? सौ साल की मासी लगती हो। इतनी ना खुशी है तुम्हारी आंखों में कि जिसकी कोई हद ही नहीं। बिल्कुल भी शादीशुदा वाली लुक नहीं है तुम्हारी। ससुराल में सब ठीक तो है ना? मंसूर भाई से कोई झगड़ा हुआ है?
कोई बात नहीं है, और वैसे भी ससुराल में सब ठीक होता है, गड़बड़ तो सारी मैके में होती है।
शहवार, क्या हुआ? खैरियत तो है ना?
कुछ नहीं हुआ, मुझे तो लगता है कि शादीशुदा औरतों की तरह शिकायत करने की आदत हो गई है, और कुछ नहीं। खैर तुम लोग परेशान हो, बताओ तुम्हारी शादी की तैयारी कैसी जा रही है?
बहुत अच्छी,
कार्ड बहुत खूबसूरत है।
शुक्रिया।
जहेज का सारा सामान घर में इस्तेमाल करना शुरू कर दिया उन्होंने, मशीनें वगैरह सब निकालनी है। मेरी समझ में नहीं आता कि अगर मैं खारियां गई तो क्या लेकर जाऊंगी, और अगर सामान उठाने की बात की तो फिर घर में झगड़ा होगा।
अरे दफा करो सामान को, सामान इस्तेमाल करते हैं तो करने दो उनको। सामान के इस्तेमाल पे झगड़ा करना छोटेपन का मुजाहरा होता है।
नहीं अम्मी, मैं झगड़ा नहीं कर रही, बस मुझे दुख होता है। इतने शौक से खरीदी थी मैंने सारी चीजें।
कोई बात नहीं बेटा, खारियां जाने से पहले हम तुम्हें दोबारा सारी चीजें खरीद देंगे।
अब आप बार बार मेरा जहेज तो नहीं बनाएंगे ना? अच्छा खैर कोई बात नहीं है, मैं इन चीजों के बगैर गुजारा कर लूंगी।
अच्छा चलो तुम थोड़ा सा फल तो खाओ, पता नहीं वहां कैसे खाती होगी, तुम तो यहाँ खाने में इतना तंग करती हो।
वहाँ पे फलों का रिवाज नहीं अम्मी, बस तीन वक्त का खाना बनता है वही मिलता है। फल वल सब छोंचले लगते हैं मेरी सास को।
शहवार बीबी, मंसूर साहब का फोन है।
इसमें यकीन ना करने वाली क्या बात?
नहीं, वो उस दिन आप बहुत नाराज हुए थे ना, इसलिए।
क्योंकि उस दिन तुमने मुझे पी सी ओ से फोन किया था, मुझे अच्छा नहीं लगा। और फिर ऊपर से तुमने अम्मी को भी नहीं बताया।
अब आपकी अम्मी को पता है कि आप मुझे फोन कर रहे हैं?
और क्या हो रहा है?
मेरे माँ बाप के घर में मुझे कुछ नहीं करना पड़ता, बस आराम करती हूँ।
हाँ मैं जानता हूँ तुम्हें अपने माँ बाप के घर में बड़ा आराम है,
आराम की बात नहीं है मंसूर, ये सारे लोग मेरी परवाह करते हैं, मेरा ख्याल रखते हैं। खैर आपको मेरा ख्याल कैसे आ गया? खारियां जाके तो आप भूल जाते हैं कि जैसे बीवी नाम की कोई चीज़ भी है आपकी ज़िंदगी में।
भूल गया होता तो इस वक्त फोन ना कर रहा हूँ।
फ़ोन तो आप वहाँ पे भी करते हैं, लेकिन वहाँ तो आपने कभी नहीं पूछा कि मेरा क्या हाल है।
क्या हाल है तुम्हारे?
हाल भी अच्छा नहीं है और मुस्तकबिल भी बुरा लग रहा है।
नजुमी बन गई हो क्या?
यही समझ लें।
आज मंसूर भाई ने कैसे फोन कर लिया?
मैं तो खुद हैरान हो रही हूँ। शायद घर पे कॉल की होगी, पता चला होगा मैं यहाँ पर हूँ, इसलिए कर ली होगी।
इतनी लंबी बात हुई और क्या कह रहे थे?
कुछ नहीं, बस इधर उधर की बात है।
इन इधर उधर की बातों में इजहार मोहब्बत किया?
वो ऐसी बातें नहीं करते मानो।
इतनी लंबी बात हुई और क्या कह रहे थे?
पूछ रहे थे कि तुम्हें हैदराबादी बैंगन बनाने आते हैं? अगर नहीं आते तो जितने दिन वहां हो सीख लो। और कह रहे थे कि उन्हें मैदे की सेवैयां भी बहुत पसंद है, वो भी सीख लो। और कह रहे थे कि सिलाई कढ़ाई भी सीख लो।
उफ, वही सब कुछ कहते रहे, आप सुनते रही, आपने फोन बंद नहीं किया। अगर मेरा मियाँ मुझे फोन करके ये सब कुछ कहता तो मैं किसी नौकरानी का रिश्ता बताती और फोन बंद कर देती।
कल फिर फोन करेंगे।
कल फिर आपका दिमाग खाएंगे। आप फिर भी खुश हैं? बाजी, आप बहुत टिपिकल होती जा रही हैं।
अजीब बात थी और कुछ नाकाबिले यकीन थी, लेकिन मंसूर हर रोज़ मुझे फ़ोन करने लगे थे। वो बहुत लंबी कॉल करते और बेमकसद बातें करते रहते। शादी के बाद पहली बार हम इतनी लंबी बातें कर रहे थे। करीब रहकर जो दूरी मिटने पर नहीं आ रही थी, वो दूर रहकर सिमटने लगी थी। मुझे पहली दफ़ा मंसूर के दोस्तों के नामों का पता चला और उन्हें मेरी सहेलियों का। मुझे उनके पसंदीदा खानों का पता चला और उन्हें मेरे। बेमकसद बातें थी वो सारी जो मैं और वो फ़ोन पे करते थे।
लेकिन वो बेमकसद बातें सारा दिन सारी रात मेरे कानों में गूंजती रहती थी।
वाह जी वाह, आज तो मेरी बेटी कोरमा खा रही। शहवार, तुम्हें तो कोरमा पसंद नहीं था।
अम्मी, मंसूर को कोरमा बहुत पसंद है। बल्कि अम्मी आप मुझे कोरमा बनाना भी सिखा दीजिएगा।
आलू गोश्त में तो आपकी सास गिन गिन के बोटियां डालती है, कोरमा बनाने देंगी आपको?
बहुत बुरी बात है मानूर, ऐसे नहीं कहते।
अब्बा, मंसूर कल से एक्सरसाइज पे जाएंगे।
अच्छा, वेरी गुड भाई।
अम्मी, टेलर आया था आज?
नहीं, आज तो नहीं आया, शायद कल आ जाए। क्यों?
नहीं, वो मुझे मंसूर के लिए कुछ कुर्ते बनवाने थे। जुम्मे के दिन वो शलवार कमीज पहनते हैं।
अब ये मंसूर नामा हमारे घर से खाने की टेबल पे खत्म होगा? पचास बार नाम ले चुकी है मंसूर भाई का। मंसूर भाई को ये पसंद है, मंसूर भाई को वो पसंद है, मंसूर भाई को खड़े चावल पसंद है, मंसूर भाई को गाढ़ा रायता पसंद है, मंसूर भाई को पुदीने की चटनी सूट नहीं करती, मंसूर भाई को आम का अचार बहुत पसंद है। अब ये पानी ही रह गया, इसके बारे में मंसूर भाई ने क्या कहा?
बाजी, मंसूर भाई ने पानी के बारे में तो कुछ नहीं कहा ना।
अब वो भला पानी पे क्या कहेंगे?
मेरी समझ में एक बात नहीं आती कि औरतें शुरू से बेवकूफ होती हैं या शादी के बाद बनती हैं।
मेरा ख्याल है कि शादी के बाद बेवकूफ है।
अब्बा ने पूरी जिंदगी में पहली बार बहादुरी की बात की है।
बेटा, चार औरतों की मौजूदगी में बहादुरी कहाँ रह जाती है घर में मर्द के पास।
अरे अम्मी, आप इस वक्त यहाँ पे क्या कर रही हैं?
वो आज रहीम की तबीयत खराब थी, मैंने सोचा मैं खुद ही कुछ किचन के काम निपटा लूं।
हम्म। अच्छा आप छोड़े, मैं करती हूँ।
तुम क्या करोगी? तुमने पहले कौन से काम किए जो तुम्हें आता होगा?
ससुराल में जाके सारे काम करने आ गए मुझे।
अच्छा खैर, ये तुम्हारे माँ बाप का घर है, ससुराल का घर नहीं है। अच्छा हाँ शहवार, वो आज तुम्हारी सास का फोन आया था।
का?
पता नहीं तुम्हारे अब्बू की बात हुई है उनसे।
क्या कह रही थी?
मेरा ख्याल है तुम्हारी वापसी का पूछ रही थी।
मेरी वापसी का?
मैंने समी से कहा तो है कि कुछ दिन और रुकने की इजाजत ले लें, लेकिन उन्होंने इनकार कर दिया। तुम्हें तो पता है अपने अब्बू की आदत का।
जी।
अब्बा मुझे नहीं पता कि वो अच्छे लोग हैं या बुरे, लेकिन जो वो मेरे साथ कर रहे हैं वो बुरा है। और हम तो लोगों को उन्हीं चीजों से जज करते हैं ना जो वो हमारे साथ करते हैं। कोई अच्छा या बुरा वो हमारा मसला नहीं होता।
बेटा माहौल का फर्क है।
सोच का भी फर्क है अब्बा। वो आला ज़र्फ और खुले दिल के लोग नहीं हैं।
बेटा तुम्हारे सास और ससुर ने अपनी जिंदगी के इब्तिदाई सालों में बहुत मुश्किल वक्त देखा होगा। तुम्हारे ख्याल से एक ईमानदार सुपरवाइजर कितना कमाता होगा? अगर उन्होंने जिंदगी में बचत ना की होती तो बेटा आज उनके पास रहने के लिए शायद ये घर भी नहीं होता। उनकी तो सर्वाइवल ही बचत में थी।
अब्बा आपकी फिलॉसफी मुझे समझ में नहीं आती।
सीधी सी बात है बेटा, तुम्हारे माँ बाप के वसाइल बहुत ज्यादा हैं। मैं यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर, तुम्हारे दादा दादी की तरफ से ये घर रहने को मिल गया। तुम्हारी अम्मा को कभी बचत नहीं करनी पड़ी, ना तुमने उन्हें कभी बचत करते हुए देखा। अगर देखा होता तो तुम्हें आज अपनी सास की आदतें इतनी बुरी ना लगती। तुम्हारे ससुराल की आमदनी महदूद है, एक मंसूर की तनख्वाह और तुम्हारे ससुर की थोड़ी सी पेंशन, जिसमें घर में पांच अफराद हैं, तीन अफराद पढ़ रहे हैं, दो बेटियां हैं जिनकी शादी होनी है। और बेटे तुम्हारे ससुराल में लोगों का आना जाना भी बहुत है, मोहल्ले वाले हैं, रिश्तेदार हैं। अब अगर खुले हाथ से वो खर्च करें तो तुम्हें बताओ ना बेटा, घर का खर्चा कैसे चलेगा?
अब्बा आप हमेशा उन्हीं की तरफदारी करते हैं।
<laughs> बेटा नहीं, तरफदारी नहीं कर रहा मैं, तुम्हें सिर्फ उनका पॉइंट ऑफ व्यू समझाने की कोशिश कर रहा हूं जो शायद वो नहीं कर पा रहे। सास और बहू में बेटे मुझे लगता है कि सिर्फ कम्युनिकेशन गैप होता है। एक दूसरे से बात तो करना आती, बात समझानी नहीं आती। बेटे मुझे लगता है कि शायद वो तुमसे थोड़े बहुत खाइफ भी हैं।
हाँ है
हाँ बेटा खाइफ। तुम एक बड़े घर से गई हो, तुम्हारा रहना सहना, खाना पीना, उठना बैठना, रख रखाव उनसे कुछ बेहतर है। इस बात से कहीं ना कहीं एहसास कमतरी तो होता होगा, खास तौर पे मंसूर के दिल में। और बेटा एहसास कमतरी इंसान को बेवजह कड़वा बना देता है।
तो अब्बा ना करते ना हमारे घर में शादी। घर देखकर ही शादी की ना और खुद ही इसरार किया, तो क्यों किया अगर इतनी एहसास कमतरी थी?
बेटे ये इंसान की फितरत बहुत अजीब होती है, हमेशा उन चीज़ों की तमन्ना करता है जो उसकी रसाई में नहीं होती। चांद की तमन्ना करता है, और मेरी Durr e Shehwar तो चांद है।
बस रहने दे अब्बा, अब वो उसी चांद में दाग भी ढूंढ रहे हैं।
ढूंढते रहे बेटे दाग। चांद में अगर सौ दाग भी हो ना बेटा, तो बेदाग ही रहता है, चमकता है, रोशनी देता, दिल लुभाता है, पुरकशिश रहता है। चाहे जाने की तमन्ना भी होती है और चाह भी जाता है।
कितनी अच्छाई से आपने उनकी लालच को बयान किया, बजाय ये कहने कि वो लालची है।
एक बार उनकी ज़रूरतें और मजबूरियां ख़त्म हो जाने दो, फिर देखना कितने अच्छे हो जाएंगे।
तब तक मैं ना मजबूर हो जाऊं अब्बा, कहीं मेरी ज़बान में वो सारी कड़वाहट ना आ जाए।
अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, आइए आइए आइए, कैसी हैं आप? भाभी आप तो मैं के जाके हमें भूल ही गई। लाइए अंकल लाइए, मैं मैं ले अम्मी भाभी आई हैं।
अम्मी बैठिए बैठिए अब आप आइए बैठिए। अम्मी पानी या कुछ ला दो।
नहीं बेटा नहीं, तुम बैठो।
अस्सलाम वालेकुम।
अस्सलाम वालेकुम सफिया बहन।
वालेकुम अस्सलाम।
अस्सलाम वालेकुम अम्मी।
मैं सोच रही थी अभी बहू कुछ दिन और रहेगी आप लोगों के साथ।
मैं तो चाहती थी कि शहवार अभी कुछ देर और हमारे पास रहे, लेकिन आपका फोन आ जाने के बाद समी ने एक बात नहीं सुनी मेरी।
बैठे। पता नहीं मंसूर के अब्बा कहाँ रह गए। सऊद, सऊद,
ये अम्मी
देखो बेटा तुम्हारे अब्बा कहाँ हैं।
अम्मी, आपको उन्हें खाना खिलाकर भेजना चाहिए था। वो दूसरे शहर से आए थे और फिर भाभी के घर वाले हैं,
अब इस तरह से कोई अचानक से आ जाएगा तो क्या पका कर रखेंगे उनके सामने? वही घर में सब्जी बनी थी आलू बैंगन, वही देते तो वो सौ सौ बातें करते, वो भी और भाभी भी।
तो आलू बैंगन भी रखने थे और बाहर से कुछ मंगवा लेना था। हमारे घर क्या पहले अचानक मेहमान नहीं आए?
जो होना था सो हो गया, अगली बार देखा जाएगा।
इसको तो देखें, भाभी का चमचा हर वक्त भाभी भाभी करता रहता है और भाभी पूछती तक नहीं, घास नहीं डालती वो तुम्हें।
चमचा नहीं हूं मैं किसी का, उसूल की बात कर रहा हूं।
तुम अपने उसूल अपने पास रखो। कौन सी कयामत आ गई अगर उन्हें कुछ खिलाकर नहीं भेजा तो?
वो मैं चाय के बर्तन धोने आई थी।
आप रहने दे भाभी, आप अभी आई हैं, इतनी जल्दी आते काम करेंगी।
कोई बात नहीं, अपना ही घर है।
भाभी, भाभी मेरी और अफजा की कुछ चीजें थी यहाँ पर।
हाँ वो सामने रखी है। तुम लोग यहाँ रहती थी?
गर्मियों में ये कमरा ठंडा होता है ना, और जब मंसूर भाई नहीं होते थे तो हम यहीं पे रहती थी।
पता नहीं इस घर में आने से मुझे अजीब किस्म की थकन और बेजारी क्यों होने लगती। यूं लगता है जैसे मुझे अजनबियों के ग्रुप के साथ कहीं कैद कर दिया गया, जिनकी ज़बान, हरकत व सकनात, रवैये, आदात कुछ मेरी समझ में नहीं आ रहा। बात होगी आपकी मंसूर से?
हाँ हो गई,
ठीक थे वो?
अल्लाह का शुक्र।
कह रहा था कि खारियां में उसके किसी दोस्त की शादी है, तुम्हें भिजवा दूं। मैंने तो उसे बहुत समझाया कि क्या ज़रूरत है इस मौसम में ट्रेनों के धक्के खाने की, लेकिन कहने लगा कि तुम्हारी शिरकत करना ज़रूरी है। ऐसा करना, अपने साथ सऊद को ले जाना, दो तीन दिन वो वहीं रहेगा और उसके साथ ही वापस आ जाना।
जी अम्मी।
भला क्या ज़रूरत है दोस्तों की शादियों में बीवियों को ले जाने की।
मैं तो सोच रहा था भाई कि आप मैस लेकर जाएंगे, ये कहाँ लेकर आ गए?
अपने घर पे।
अपना घर?
हाँ, पिछले हफ्ते ही मुझे मिला है।
ये आपका अपना घर है?
हाँ, मतलब सरकारी घर।
इतना बड़ा घर, इतना बड़ा लॉन, भाई अब तो ऐश हो जाएंगे हमारे। मैं तो आपके पास आके रहूंगा।
अरे तुम्हें आके रहने की क्या जरूरत है, तुम मुस्तकिल यहीं पर रहो।
<laughs> मशवरा अच्छा है लेकिन अम्मी इजाजत ही नहीं।
हम्म, अपने भाई के घर में रहने के लिए तुम्हें कौन सी इजाजत की जरूरत है?
मंसूर, मेरा ख्याल है कि घर में रंग भी होने वाला है और कुछ मरम्मत की भी जरूरत है।
हम्म, तुम लोग चले जाओगे तो फिर उसके बाद काम करवा लूंगा सारा। बस हफ्ता दस दिन की बात है,
फिर आप काम कराने से पहले क्यों शिफ्ट हो गए?
क्योंकि मैं चाह रहा था तुम दोनों को सरप्राइज दूं। वैसे भी अपने घर में रहकर घूमने फिरने का मजा ही हो।
भाई आपने अम्मी को घर के बारे में बताया?
नहीं, पहले हम सेट कर लें उसके बाद बताएंगे।
फिर तो भाभी हमारे घर में दो चार हफ्ते की मेहमान है।
जी नहीं, दो चार हफ्ते नहीं, सिर्फ हफ्ता डेढ़। उसके बाद मैं खुद ही खारियां आ जाऊंगी।
सुनो, इस दफा जब तुम आओगी तो मैं तुम्हें खुद लेने आऊंगा, सामान ज्यादा होगा इसलिए। चलो शहवार जल्दी करो।
किधर जा रहे हैं?
फिल्म देखने।
मेरे बगैर?
तुम अंदर बैठ के अखबार पढ़ो। चले
भाई ये ज्यादती है।
अरे ज्यादती वाली क्या बात है, तुम ऐसा करो अंदर अखबार पढ़े, उसमें फिल्मों के इश्तेहार होंगे, तुम देखो कल कौन सी फिल्म देखनी है, फिर देखने चलेंगे। अच्छा।
वो चंद दिन मेरी शादी के बेहतरीन दिनों में से थे। जिस मंसूर से मैं अब मिल रही थी, उस मंसूर को तो मैं पहले जानती ही नहीं थी।
मुझे जैसे पहली बार यह महसूस होना शुरू हुआ था कि मैं भी मंसूर के लिए अहम हूँ, कोई मायने रखती हूँ, कोई जगह है उनकी ज़िंदगी में मेरे लिए भी। और ये कि वो भी मेरी कमी उसी तरह महसूस करते हैं जैसे मैं उनकी।
हेलो,
अस्सलाम वालेकुम अम्मी।
वालेकुम अस्सलाम शहवार।
जी अम्मी, खारियां से बात कर रही हूँ।
अरे तुम खारियां चली गई, हमसे मिले बगैर, हमें बताया भी नहीं।
अम्मी वो मंसूर के किसी दोस्त की शादी थी, इसलिए अचानक आना पड़ा चंद दिनों के लिए।
ओ अच्छा,
अम्मी आप जानती हैं मंसूर को घर मिल गया है।
वाकई बहुत बहुत मुबारक हो।
खैर मुबारक, बहुत अच्छा घर है, दो कमरों का, बहुत बड़ा गार्डन भी है। मैं तो सोच रही हूँ जाने से पहले सब्जियों के बीज लगवा कर जाऊंगी।
हाँ जरूर लगवाना, ये तो बड़ी अच्छी बात है।
ऐसा करूंगी कि दीवान उस कोने में रखूंगी। अब्बा के पास दादा के जमाने का एक दीवान है, बहुत खूबसूरत, उन्होंने कहा था कि वो मुझे देंगे। और डाइनिंग टेबल यहाँ पे अच्छी लगेगी। सोफा कहाँ रखूं? सोफा सामने दीवार पर, और और ऊपर एक पेंटिंग है ना मंसूर?
ठीक है,
बर्तनों वाली अलमारी हम्म यहाँ पे डाइनिंग के साथ बहुत अच्छी लगेगी सामने। खाने का मौसम कितना अच्छा है।
तुम्हारे आने से और भी अच्छा होगा।
झूठ मत बोले,
ठीक है, नहीं बोलता। मैं यूं कह देता हूँ कि खारियां का मौसम तुम्हारे आने से पहले भी बहुत अच्छा था।
मुझे अंदाजा नहीं था कि आप ऐसी बातें भी कर सकते हैं। पहले तो आपसे बात ही नहीं होती थी।
कैसी बात?
यही सारी बातें जो आप अभी कह रहे हैं।
पहले प्रैक्टिस नहीं थी ना।
और अब कैसे हुई?
खारियां में कुछ लड़कियां हैं, उनसे बातें करके।
मुझे तो पहले ही आप पे शक था, अब यकीन भी हो गया।
ये तो अच्छी बात है, तुम्हें मुझ पर यकीन होना चाहिए।
मैं आपके अफेयर की बात कर रही हूँ। ये हबीब साहब की बेटी कौन थी जिससे आप शादी करना चाह रहे थे?
हाँ वो लड़की, हसीन लड़की,
हसीन लड़की,
बहुत हसीन,
मुझसे भी ज्यादा हसीन।
तुमसे तो कहीं ज्यादा हसीन।
उसमें ऐसा हसीन क्या था?
ये पूछो कि उसमें क्या हसीन नहीं था।
ठीक है, तो यही बताते हैं कि उसमें क्या हसीन नहीं था।
बस उसका नाम हसीन नहीं था। हमीदा परवीन नाम था उसका।
<laughs> उसमें ये पहली चीज होगी जो आपको बहुत अच्छी लगी होगी।
वैसे उस जैसी लड़की पूरे मोहल्ले में नहीं थी।
तो फिर आप करते ना हमीदा परवीन से शादी।
अब कर लूं?
ठीक है, आप जाके हमीदा परवीन से ही शादी।
तुम नाराज होके जा रही हो या हमीदा परवीन के लिए सामान लेने जा रही हो?
मैं हमीदा परवीन का गला ना घोंट दूं कि उसके लिए सामान लाऊंगी।
पहले खुद बात करती हो और जब मैं तफसील दे रहा हूँ तो फिर मुझसे नाराज हो रही हो। एक तो तुम औरतों की मुझे समझ नहीं आती है।
हमीदा परवीन भी औरत है।
हाँ, लेकिन वो एक मुख्तलिफ औरत है।
अगर आपने अब हमीदा परवीन का नाम लिया तो मैं वापस जहलम चली जाऊंगी।
तुम तो वैसे भी कल वापस झेलम जा रही हो।
लेकिन मैं जहलम नहीं जाना चाह रही।
मैं तुम्हें जल्दी वापस बुला लूंगा।
पता नहीं कब बुलाएंगे आप।
अरे पागल लड़की, तुम रो क्यों रही हो?
मैं उन्हें क्या बताती कि रोने वाली क्या बात थी। वो मुझे जन्नत से निकाल कर वापस दोज़ख में भेज रहे थे। मुझे रोना नहीं आता क्या? कौन है? हाँ, चंदाना को बता दो।
जी उन्हीं को बुलाने जा रहा हूँ।
ठीक है, उसे बुलाने के बाद मेज लगाना, मैं आती हूँ।
जी बेहतर सर।
हमीद साहब और शंदाना को बताया?
जी शंदाना बीबी तो अभी तक सो रही हैं, कह रही थी कि अभी मत जगाएं, और सर अभी अभी बाहर निकले हैं।
इस वक्त बाहर चले गए, खाने का वक्त हो गया। मैं फोन करके पूछती हूँ।
हेलो,
मंसूर आप कहाँ हैं? आपके लंच का वक्त हो गया है।
लंच मैं हबीब के साथ करूंगा।
हबीब भाई क्या? क्यों? पहले तो आपका ऐसा कोई इरादा नहीं था।
हाँ पहले नहीं था, अब इरादा हो गया है, शाम को वापस आऊंगा।
सोफी शुरू करो मेरी जान। क्यों, क्या हुआ?
Mummy is upset again.
No, she is not.
Yes, I saw her crying.
वो तो इसलिए रो पड़ी थी कि उनके सर में दर्द हो रहा था। बेटा आपके दर्द होता है तो आप भी तो रो पड़ते हो ना।
नहीं
चलो खाना शुरू करो।
नहीं। I hate Daddy.
नहीं नहीं जान, ऐसे थोड़ी कहते हैं। आपके डैडी हैं वो, डैडी को ऐसा नहीं कहते बेटा।
He makes mommy cry and I don't like it.
इधर आओ मेरे पास, इधर आओ। कम मेरी जान, कम here, come here, come here. ओ ओ मेरी बेटी।
अरे मम्मी, मैं बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करूंगा कि कि शंदाना इस तरह सोफी का ब्रेन वॉश कर रही है मेरे खिलाफ। अरे देखिए, I don't care, वो वापस आना चाहती है तो ठीक है, अगर नहीं आना चाहती तो बाहर में जाए।
हैदर, दिमाग खराब कर दिया है तुमने मेरा। एक तरफ तुम मेरी बात नहीं सुनते, दूसरी तरफ मेरा भाई मुंह बनाकर बैठा है।
देखिए अम्मी, अगर मामू नाराज होते हैं तो होते रहें, आपस की बात है। ये सारा किया धरा तो मामू का ही है ना, उन्होंने ही उसकी जिद मान मान के उसका दिमाग खराब किया है।
अम्मी क्या कर रही हैं? लाइट जलाने का क्या फायदा है?
और यूं इस तरह मुंह सर लपेटे बगैर खाए पिए लेटे रहने से क्या फायदा होगा? हम्म,
कोई फायदा नहीं।
तुम्हें पता है मैंने तुम्हें कभी इतना बुज़दिल और कमजोर नहीं समझा था।
मैंने खुद को भी कभी इतना कमजोर और बुज़दिल नहीं समझा था।
बेटा हर मसले का हल निकल आता है, बल्कि निकाला जा सकता है।
हो सकता है, लेकिन ये मसला मेरी सेल्फ रिस्पेक्ट को खत्म कर रहा है। इसका हल निकल भी आए तो मैं हैदर को वो प्रायोरिटी नहीं दे सकूंगी जो मैं पहले देती थी। बहुत गिर गया है वो मेरी नजरों में।
कुछ भी पहले की तरह नहीं हो सकेगा, कभी भी कुछ भी पहले की तरह नहीं हो सकेगा।
हाँ, शादी से पहले उसने बिगाड़ा और शादी के बाद रही सही कसर तुमने पूरी कर दी।
देखिए आप उसे कह दीजिए प्लीज, व्हाटएवर, बस सोफी को वो भेज दे, मुझे उससे कोई इंटरेस्ट नहीं है।
हैदर, तुम मुझसे मेरा भाई छुड़वाओगे?
देखिए मम्मी, आपके भाई को भी तो चाहिए था ना कि वो अपनी बेटी को समझाते।
यही बात वो तुम्हारे बारे में मुझसे कहता है। होश करो हैदर, इतने साल हो गए शादी को, कोई मसला नहीं हुआ। ये अचानक बैठे बिठाए सब बुराइयां तुम्हें शंदाना में नजर आने लग गई।
मियाँ बीवी की जिंदगी में बेटा ऐसे मोड़ तो आते ही रहते हैं, फिर आहिस्ता आहिस्ता सब कुछ पहले जैसा हो जाता है।
कैसी किताबी बातें करती हैं आप मम्मी, किस दुनिया में रहती हैं आप? आप अंदाजा नहीं लगा सकती कि मैं किस तकलीफ से गुजर रही हूँ।
अंदाजा है तभी तो कह रही हूँ, बल्कि तुम्हारी समझ से ज्यादा अंदाजा है।
यही सारी बात है मम्मी, हमें से हर एक ही समझता है कि हमारी परेशानी, हमारी तकलीफ सबसे ज्यादा बड़ी है। कोई ये मानने के लिए नहीं तैयार कि भाई शायद किसी और की परेशानी ज्यादा बड़ी होगी।
दूसरे की तकलीफ। तुम मेरी इकलौती बेटी हो।
मम्मी आप नहीं जान सकती कि मैं किस अजियत से गुजर रही हूँ। प्लीज अपने आइडियल सिचुएशन को मेरे मेस के साथ मत कंपेयर कीजिए।
मसले तो हमेशा से ही थे, आप लोगों तक इसलिए नहीं पहुंचने दिए मैंने कि मेरी कोशिश थी कि हम खुद ही सॉर्ट आउट कर लें, लेकिन शंदाना दिन ब दिन खुदसर और जिद्दी होती चली जा रही है, और अब ये सिचुएशन है कि वो किसी भी चीज़ पे कॉम्प्रोमाइज करने को तैयार ही नहीं है।
हैदर, तुम मुझसे बचपन से मिल रहे थे, तुम्हारी दोस्ती थी, दो साल तुम्हारी मंगनी रही, उस वक्त तुम्हें पता नहीं चला कि वो जिद्दी और खुदसर है। आठ साल गुजरने के बाद अब तुम्हें याद आया?
गलतियां इंसानों से ही होती हैं मम्मी, बस समझ लीजिए कि गलती हो गई मुझसे कि मैंने शंदाना से शादी कर ली। अब आप क्या चाहती हैं, गोली मार लूं मैं खुद को?
अब ऐसा मत कहो, गलती हुई या नहीं, शादी को निभाना पड़ेगा। ये शादी है, बच्चों का खेल नहीं।
अपनी शादीशुदा जिंदगी के चालीस सालों में पापा के साथ होने वाले चंद इत्तेफाकी झगड़ों को आप इतनी बड़ी परेशानी समझती हैं? क्या कभी आपने अपनी एडवांटेजेस, अपनी सहूलतें देखी हैं?
सहूलतें और एडवांटेजेस।
मम्मी आपको कभी कमाना पड़ा है? नहीं, सिर्फ घर चलाना पड़ा है। पापा ने हमेशा आपको इतनी अहमियत दी है, कभी आपको उन्होंने नजरअंदाज नहीं किया, छोटी छोटी बातों पे ह्यूमिलिएट नहीं किया, छोटी छोटी बातों पे हर्ट नहीं किया, हर बात पे तनकीद नहीं की, आप पे कोई कभी पाबंदी नहीं की गई। आप कैसे जान सकती हैं कि मैं किस पेन से गुजर रही हूँ मामी?
हम्म, खैर चलो उठो, आ जाओ ऊपर, कुछ खा लो। खाली पेट रहोगी तो सर में दर्द हो जाएगा। वैसे भी तुम्हारे पापा बहुत परेशान हैं और परेशानी में टहल रहे। तुम कुछ खाओगी नहीं तो और परेशान हो जाए।
अच्छा अब चले, मैं आती। समझते हो तुम मुझे इस तरह अवॉइड करके बड़ी बहादुरी का काम कर रहे हो, तुम्हें शर्म नहीं आती? तुम पापा की कॉल नहीं ले रहे, सोफी की कॉल नहीं ले रहे, तुम अपने आप को समझते क्या हो भाई?
मैं ऑफिस में प्रेजेंटेशन दे रहा हूँ, तुम्हारी तरह अपने माँ बाप के घर में हाथ पे हाथ धरे नहीं बैठा जिसे हर वक्त कॉल करने के अलावा कोई काम ना हो।
तुम और तुम्हारी presentation. Stop being such a bloody liar always.
Go to hell.
That is where I am already with you.
मेरे डैडी से बात करनी है।
मैंने बहुत बार तुम्हारी डैडी को ट्राई किया है Sophia. I don't think he wants to talk to you.
But why is he angry with me?
बेटा, no, of course not. He's angry with mommy.
मैंने फिर से फोन करना है।
Okay, ये लो, ट्राई करो।
ऑफ है,
अच्छा लैंडलाइन ट्राई कर लो। हाँ,
कोई नहीं उठा रहा।
ऐसे भी तो हो सकता है ना कि तुम्हारे डैडी सो गए हो और इसलिए उन्होंने अपना फोन बंद कर लिया हो। Daddy loves you the most in the whole world, you know that ना। चलो बेड टाइम स्टोरी हो जाए, let's get to sleep then, come on.